Hello everyone, welcome to my channel CTET and KVS classes, myself Mausami. तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। तो आज हम लोग pedagogy के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करेंगे जो आपके केवीएस के सिलेबस में है, जो है Lesson Plan, Unit Plan और Year Plan, यानी पाठ योजना, इकाई योजना और वार्षिक योजना। ये आपके यूनिट टू में जो आपका केवीएस का सिलेबस है उसके यूनिट टू में दिया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इंस्ट्रक्शनल प्लानिंग यानी अनुदेशन योजना। अनुदेशन पद के अंतर्गत शिक्षण की प्रक्रिया का वर्णन किया जाता है, यानी आप बच्चे को पढ़ा रहे हो तो कौन से मेथड का उपयोग करोगे, आप क्या पढ़ाने वाले हो, इन सभी का एक प्लान तैयार करना। जैसे अगर आप स्कूल पढ़ाने जा रहे हो या फिर आप कोई ट्यूशन ही पढ़ा रहे हो तो आप पढ़ाने से पहले क्या करते हो, आप एक प्लान तैयार करते हो कि आपको क्या पढ़ाना है, कौन से टॉपिक को पढ़ाना है, क्या समझाना है, कौन से मेथड का आपको उपयोग करना है, किस तरीके से बच्चे को समझाना है, इन सभी चीज़ों का आप एक प्लान तैयार करते हो। तो शिक्षण के उद्देश्य और छात्र के पूर्व ज्ञान को दृष्टि में रखते हुए शिक्षण की विधियों, प्रविधियों और व्यूहों की रचना करनी चाहिए। यानी आप अगर बच्चे को पढ़ा रहे हो तो वो किस उद्देश्य से पढ़ा रहे हो, उसके पीछे उद्देश्य क्या है, छात्र को उस चीज़ के बारे में पहले से कितना पता है, कितना बच्चे को उस चीज़ के बारे में नॉलेज है, उन सभी चीज़ों को, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए कि बच्चा जो है, हमारा जो एजुकेशन है वो चाइल्ड सेंटर है, यानी बच्चे को केंद्र में रखता है। तो अगर आप पढ़ा रहे हो, कुछ भी समझा रहे हो तो बच्चे के अनुसार, यानी बच्चे को वो समझ आना चाहिए, बच्चे को केंद्र में रख के, तो उसे कितना उस चीज़ के बारे में नॉलेज है। अब ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप क्लास सिक्स के बच्चे को पढ़ा रहे हो और उससे जो समझा रहे हो, जो तरीका आप यूज़ कर रहे हो वो आपके क्लास नाइन्थ के है, ठीक है, तो ऐसे में दिक्कत हो जाएगी। तो आप क्या करोगे, वही तरीके को अपनाओगे, वही आप प्लानिंग तैयार करोगे, उन्हीं चीज़ों को आप यूज़ करोगे जिससे बच्चा जो है बेहतर सीख पाए। तो आप जो अपना प्लान तैयार करोगे तो वो बच्चों के, बच्चों को ध्यान में रखते हुए, यानी बच्चे को कितना उस चीज़ के बारे में नॉलेज है, बच्चे कितना सोच सकता है, बच्चे कहाँ तक उस चीज़ के बारे में समझ सकता है, इन सभी चीज़ों को ध्यान में रख प्लान बना रहे हो। अनुदेशात्मक और निर्देशात्मक योजना में न केवल यह योजना शामिल है कि वह छात्र क्या सीखेंगे, बल्कि वे इसे कैसे सीखेंगे। अब आप सिर्फ इस आधार पर प्लान नहीं अपना तैयार कर सकते हो कि बच्चे को जो है उसे क्या सिखाना है, उसे क्या सिखाना है, छात्र कहाँ तक सीखेंगे, बल्कि वे इसे कैसे सीखेंगे, कौन से आप मेथड का यूज़ करते हो जिससे बच्चा जो है बेहतर तरीके से सीख सके। अब हमारा जो एजुकेशन है वो चाइल्ड सेंटर है, यानी बच्चे को केंद्र में रखता है।
तो आपको क्या करना होगा, हमारा जो एजुकेशन है वो चाइल्ड सेंटर है, यानी बच्चे को केंद्र में रखता है। तो अगर आप कुछ भी योजना बना रहे हो तो इस चीज़ को ध्यान में रख के नहीं बनाना है कि बच्चे को क्या सिखाना है, ठीक है। छात्र क्या सीखेंगे इस चीज़ को अगर हम पढ़ा रहे हैं तो छात्र क्या सीखेंगे, इसे केवल ध्यान में नहीं रखना है, बल्कि वे इसे कैसे सीखेंगे। जो भी आप प्लान तैयार किए हो, जो भी आप टॉपिक पढ़ाने वाले हो, उसे बच्चे कैसे सीखेंगे, कौन से मेथड का आप यूज़ करेंगे ताकि बच्चे बेहतर तरीके से सीख सके। अगर बच्चा नहीं सीख पाता है, अगर आप कुछ सिखा रहे हो बच्चे को, कोई मेथड का उपयोग कर रहे हो, बच्चे को कोई टॉपिक पढ़ा रहे हो, अब बच्चे को समझ नहीं आ रही है, तब आपको अपने मेथड में बदलाव की ज़रूरत है। आप जो तरीका अपना रहे हो उसमें बदलाव की ज़रूरत है, ना कि बच्चे को बदलना। हमारा एजुकेशन चाइल्ड सेंटर्ड है, यानी बच्चे को केंद्र में रखता है। बच्चे के कोई फॉल्ट नहीं होती है, यानी आप बच्चे में बदलाव नहीं कर सकते, आप अपने मेथड अपने तरीके में बदलाव करेंगे। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है शिक्षण के स्तर यानी लेवल ऑफ टीचिंग। इसमें क्या है, स्मृति स्तर यानी मेमोरी लेवल, बोध स्तर अंडरस्टैंडिंग लेवल और चिंतन स्तर रिफ्लेक्टिव लेवल। तो स्मृति स्तर क्या है? इस स्तर में विद्यार्थी अर्थ एवं उनके प्रयोग की चिंता किए बिना बिना तथ्यपूर्ण सूचना के केवल याद करता है, यानी उसके सिर्फ दिमाग में सेट कर जाना है। ये थॉटलेस होता है, इसमें कोई विचार नहीं बच्चे लगाता है, ये थॉटलेस होता है, सिर्फ उन्हें दिमाग में वो कोई भी चीज़ हो उनके बारे में ना सोचना है ना चिंता करना है, वो बिना तथ्यपूर्ण सूचना के केवल वो क्या करते हैं, वे केवल याद रखते हैं, यानी कि रट्टे लगा लेना, ये थॉटलेस होता है। नेक्स्ट है अंडरस्टैंडिंग लेवल यानी बोध स्तर। अब ये क्या होता है, ये थॉटफुल होता है, यानी अब बच्चा जो है समझेगा, ठीक है। पहले क्या होता है, मेमोरी लेवल में बच्चा को एक स्टोरी सुना दीजिए, बच्चे आराम से सुन लेता है, उसे याद कर लेता है, दिमाग में उसे याद कर लेता है, उसे कोई मतलब नहीं रहती है इससे क्या है क्या नहीं है, इसके पीछे क्या रीज़न है, उसे कुछ मतलब नहीं रहता है, उसे बस याद रख लेना है दिमाग में। बोध स्तर में क्या होता है, अब बच्चा जो है उस स्टोरी को समझेगा, यानी ये थॉटफुल टीचिंग होता है। नेक्स्ट है चिंतन स्तर यानी रिफ्लेक्टिव लेवल। ये क्या है, ये मोस्ट थॉटफुल होता है, ये मोस्ट थॉटफुल होता है, यानी मजबूर हो जाएगा बच्चा जो है, मजबूर हो जाएगा उस चीज़ के बारे में सोचने के लिए। वो क्रिटिकल थिंकिंग, क्रिएटिविटी, ये सब चीज़ जो है वो लगाना शुरू कर देता है। क्लियर है? नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है Year Plan यानी वार्षिक योजना। अब वार्षिक योजना क्या है, तो एक वार्षिक योजना एक विषय के पाठ्यक्रम की एक वार्षिक योजना होती है। जैसे, जैसे क्लास सिक्स की, ठीक है, अगर आप क्लास सिक्स क्लास सिक्स की आप योजना बना रहे हो तो ये क्या है, वार्षिक योजना, यानी पूरे क्लास सिक्स के पूरे वर्ष की आप क्या करोगे, योजना बनाओगे। जैसे क्लास सिक्स के पूरे साल की सिलेबस आप देखोगे, ठीक है, पूरे साल का आप सिलेबस देखोगे, उसके बाद आप क्या करोगे, उसे यूनिट में तोड़ोगे, एक एक यूनिट में तोड़ेगे, तोड़ोगे और फिर उसके बाद आवर्स में यानी घंटों में आप किसे कितना समय देना है। क्लियर है? तो अध्यापक द्वारा अपनी डायरी में सत पर्यंत शिक्षण कार्य एवं अन्य कारणी कार्य की जो रूपरेखा तैयार की जाती है वो वार्षिक योजना है। यानी ये क्या होता है, ये अध्यापक द्वारा अपनी डायरी में सत सत्र पर्यंत यानी पूरे साल का जो शिक्षण कार्य होता है, जो कारणी कार्य होता है, ये सारी रूपरेखा जो होती है वो तैयार की जाती है। जैसे आपका एनुअल कैलेंडर, उसमें क्या होता है, आपके पूरे साल के आपके कौन सा फेस्टिवल कब है, कब आपको छुट्टी मिलेगी, कब आपका कौन सा चीज़ होने वाला है, पूरा उसमें सब आपके दिया हुआ होता है पूरे साल का। तो, तो वार्षिक योजना जो है वो भी यही है, यानी कि पूरे ईयर का, पूरे साल का आप एक प्लान तैयार करते हो। पूरे साल का क्या करोगे आप, प्लान तैयार करोगे, उसके बाद उसे सब्जेक्ट में बांटोगे, सब्जेक्ट वाइज, फिर उसे मंथ वाइज यानी किस मंथ में आप कितना कंप्लीट कराओगे, फिर उसे यूरोगे, उसके बाद उसे पीरियड्स में तोड़ोगे और इस तरह के इस सभी चीज़ों को आप ध्यान में रखते हो। नेक्स्ट, वार्षिक योजना के महत्व और लाभ। अब वार्षिक योजना का क्या महत्व होता है और क्या लाभ है इसका, तो वार्षिक योजना से सत्र के शिक्षण कार्य को एक निश्चित दिशा मिलती है। अब क्या होता है, ये जो पूरे साल का जो एक आपका शिक्षण कार्य का जो एक योजना है उसे एक दिशा मिल जाता है। जैसे क्या होता है, क्लास सिक्स के आप प्लान तैयार कर रहे हो तो पूरे साल का करना है, पूरे साल का करना है तो वो क्या होगा, आप उसे पार्ट पार्ट में बांट दोगे कि यानी सब्जेक्ट वाइज में, मंथ वाइज में कितने मंथ में क्या कंप्लीट होना चाहिए, यूनिट में कौन से यूनिट कब तक कंप्लीट होना चाहिए। तो इस तरह क्या करते हो, बांटने पे एक निश्चित दिशा मिल जाती है कि इस समय तक इतना हो जाना है। दूसरा है शिक्षण, शिक्षक के पास विभिन्न इकाइयों में पाठ्यक्रम को विभाजित करने की स्पष्ट तस्वीर होगी। होता है शिक्षक के पास विभिन्न इकाइयों के पाठ्यक्रम में विभाजित करने की स्पष्ट, उसके पास एक पूरा प्लान जब तैयार हो जाता है तो शिक्षक के पास एक स्पष्ट तस्वीर होता है कि हाँ इस समय तक इतना हो जाना चाहिए, इस समय तक ये काम हो जानी चाहिए, इतने सिलेबस कंप्लीट हो जाना चाहिए, ये एक्टिविटीज़ हो जानी चाहिए, तो उसके पास एक स्पष्ट तस्वीर होती है।
नेक्स्ट है, छात्र में उपचारात्मक शिक्षण में सहायक है क्योंकि इसमें प्रत्येक इकाई के पूर्ण होने पर इकाई मूल्यांकन और सुधारात्मक अध्यापन की व्यवस्था होती है। अब क्या होता है इसमें, ये उपचारात्मक शिक्षण में सहायक होता है क्योंकि प्रत्येक इकाई के मतलब हर एक सेमेस्टर पूर्ण होने पे क्या होता है, उसका मूल्यांकन होता है और फिर उसमें सुधार का भी अध्यापन की व्यवस्था होती है, यानी उसका मूल्यांकन होगा, अब जो भी कमियां उसमें रह जाती है फिर उसके सुधार का अध्यापन की व्यवस्था भी होती है। शिक्षक प्रत्येक इकाई को दिए गए निर्देश घंटों के संदर्भ में समय जानेंगे। वह योजना बनाने में सक्षम होंगे कि उसे विभिन्न इकाई के लिए संज्ञानात्मक, भावनात्मक और गत्यात्मक पक्ष के बीच कैसे वितरित करना है। यानी उनके पास एक पूरे साल का जब एक प्लान तैयार होके आता है, उनके सामने रहता है, तो वो एक तरह से अपने आप को निश्चित सभी चीज़ों का एक घंटा में क्या करते हैं, निर्धारित कर देते हैं, यानी इतने समय तक इन चीज़ में लगाना है। वह योजना बनाने में सक्षम हो, हो, होते हैं कि उसे विभिन्न इकाई के लिए कब संज्ञानात्मक, कब उनको कुछ करा, बच्चे को करा सकते हैं, भावनात्मक और गत्यात्मक यानी कोई एक्टिविटीज़ जो है, इन सभी का वितरित यानी अलग-अलग भागों में कैसे बांट के उन्हें करवाया, कंप्लीट कराया जा सके। वार्षिक योजना योजना के अगले भाग यानी इकाई योजना के आधार आधार या नींव के रूप में कार्य करती है। अब वार्षिक की योजना क्या होती है, योजना के अगले भाग यानी इकाई योजना के आधार या फिर एक नींव के रूप में कार्य करती है। Preparing year plan subject wise, month wise, unit wise, period wise. Preparing year plan subject wise, ठीक है, सब्जेक्ट वाइज उसे बांटा जाता है, फिर मंथ वाइज, फिर यूनिट वाइज, इस यूनिट को इस समय तक कंप्लीट करना है, फिर पीरियड वाइज किस किस पीरियड में करना है, फिर अदर अदर एक्टिविटीज़ यानी programme, projects, field trips, competition, इन सभी चीज़ों को। नेक्स्ट है इकाई प्लान यानी Unit Plan. शिक्षक द्वारा इकाई की विषय वस्तु को कक्षा में प्रस्तुत करने की क्रमबद्ध तैयारी है। Unit Plan क्या है, शिक्षक द्वारा इकाई की विषय वस्तु को कक्षा में प्रस्तुत करने की क्रमबद्ध तैयारी है, यानी शिक्षक क्या करता है, शिक्षक क्या करता है, अनुक्रमित पाठों में के समूह, थीम, विषय, प्रक्रिया, कौशल, आवश्यक प्रश्न आदि सभी को पाठ्यक्रम के एक तैयारी वो कर लेता है। अनुक्रमित पाठों के समूह, थीम, विषय, प्रक्रिया, कौशल, आवश्यक प्रश्न आदि जो पाठ्यक्रम के घटक है। इस विषय वस्तु में क्रमबद्ध रूप से प्रस्तुत करने की कार्य योजना और इसको उपायों के रूप में प्रस्तुत किया जाना ही इकाई योजना है। अब क्या ध्यान रखना चाहिए, तो ऑब्जेक्टिव यानी उद्देश्य क्या सिखाना है आपको, आप बच्चे को क्या सिखाने वाले, उसके पीछे उद्देश्य क्या है। सामग्री, आप उसे कौन से कंटेंट दोगे, यानी कौन से सामग्री द्वारा क्या क्या सिखा सीखना है, वो एक सामग्री है। मेथड, विधि कैसे सीखना है, कौन से मेथड का आपको उपयोग करना है। मूल्यांकन भी सीखा है उसका मूल्यांकन करना। स्टेप ऑफ Unit Plan, उद्देश्यों का चयन करना, आप उद्देश्य का चयन करें।
सामग्री विश्लेषण, जो भी सामग्री है आपके पास उसका विश्लेषण करना, अधिगम अनुभव, लर्निंग का अनुभव द्वारा सीखना, मूल्यांकन यानी जो सीखे हैं उसका मूल्यांकन करना। नेक्स्ट है इकाई योजना की विशेषता और लाभ। इकाई योजना के द्वारा विषय वस्तु का संगठन भली भांति हो जाता है। इकाई योजना क्या होता है, विषय वस्तु का जो संगठन होता है वो भली भांति हो जाता है। इसके द्वारा क्रमबद्ध तथा नियोजित शिक्षण संभव होता है। अध्यापक तथा छात्र की क्रियाएँ पहले से सुनिश्चित कर दी जाती है। अध्यापक और छात्र की जो भी क्रियाएँ होती है वो क्या होती है, वो पहले से सुनिश्चित कर दी जाती है। नेक्स्ट है Lessonplan यानी पाठ योजना। एक पाठ योजना एक शिक्षक के निर्देश के पाठ्यक्रम या एक पाठ के लिए सीखने की गति का विस्तृत वर्णन है। पाठ योजना क्या है, एक शिक्षक के निर्देश के पाठ्यक्रम या पाठ के लिए सीखने की गति का एक विस्तृत वर्णन है। कक्षा अधिगम का मार्गदर्शन करने के लिए शिक्षक द्वारा या दैनिक पाठ योजना विकसित की जाती है। ये क्या होता है, ये दैनिक पाठ योजना है, यानी कि जब भी आप कक्षा में बच्चे को पढ़ाने जा रहे हो तो आप सबसे पहले क्या करते हो, पाठ योजना तैयार करते हो कि आपको क्या पढ़ाना है, कितने समय में। आप बीएड में भी, डीएलएड में भी आप ट्रेनिंग में क्या करते थे, आप एक पाठ योजना बनाते थे, Lessonplan बनाया जाता था जिसमें आपको क्या पढ़ाना है, कौन से टॉपिक पढ़ाना है, कौन से मेथड का यूज़ आपको करना है, कितना समय पढ़ाना है, इन सभी चीज़ों के बारे में आप एक प्लान तैयार करते थे। तो Lessonplan यानी पाठ योजना, ये जनरल ऑब्जेक्टिव्स यानी सामान्य उद्देश्य यानी सब्जेक्ट से जुड़ा होगा। क्या होता है, ये सामान्य उद्देश्य यानी उस सब्जेक्ट से जुड़ा होता है, और स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स यानी विशिष्ट उद्देश्य, उस चैप्टर से बच्चा क्या सीखेगा। ठीक है, ये तो सामान्य उद्देश्य है जो सब्जेक्ट से आपके जुड़ा होता है, और जो विशिष्ट उद्देश्य होता है यानी चैप्टर से जो बच्चा है वो क्या सीख सकता है। क्लियर है? तो सबसे पहले गोल, ऑब्जेक्टिव्स ये देखना, मेथड, एक्टिविटीज़, बच्चे को एक्टिविटीज़ द्वारा सिखाना, इवोल्यूशन यानी फीडबैक, अब बच्चे क्या सीखा है उसका फीडबैक जो है वो मिलना। नेक्स्ट है पाठ योजना के लिए रणनीति। अब इसके लिए क्या रणनीति बनाया जाए, तो अधिगम उद्देश्य यानी लर्निंग का एक उद्देश्य होना चाहिए। आप बच्चे को पढ़ा रहे हो, क्यों पढ़ा रहे हो, बच्चा पढ़ रहा है तो क्यों पढ़ रहा है, इन सभी चीज़ों का एक उद्देश्य होना चाहिए। जैसे आप केवीएस के एग्ज़ाम दे रहे हो तो क्यों दे रहे हो, क्या उद्देश्य है कि आपको टीचर बनना है। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया यानी कौन से आप शिक्षण अधिगम प्रक्रिया जो है उसका उपयोग करते हैं, कौन से प्रक्रिया, कौन से मेथड का आप, कौन से एक्टिविटीज़ का आप उपयोग करते हो।
विद्यार्थी के समझ को जांचने की रणनीति, यानी विद्यार्थी की जो समझ है, यानी वो कितना समझा है, कितना समझ पा रहा है उस चीज़ को, इन चीज़ों को जांचने की रणनीति। महत्व क्या है? पाठ्य योजना विभिन्न परिस्थितियों में समायोजन की संभावनाओं को बढ़ाती है, जिससे शिक्षण प्रभावी होता है। क्या होता है Lessonplan में? विभिन्न परिस्थिति में समायोजन की संभावना बढ़ाती है, यानी बच्चा जो है उस चीज़ को समझ पाए, समायोजित कर पाए, उस चीज़ की संभावना को बढ़ाती है। जब आप Lessonplan बनाते हो, आपको पहले से आप तैयारी करके रखते हो कि आपको क्या पढ़ाना है, कौन से मेथड का उपयोग करना है, तो आपको समझाने में बच्चे को आसानी होती है। आपको पता होता है, आपको ये आइडिया रहता है कि बच्चे को हमको किस तरीके से समझाना है, क्या समझाना है, तो आपका एक आइडिया जो है वो पहले से बना रहता है। तो ये एक प्रभावी ढंग से शिक्षण होता है। पाठ्य योजना शिक्षक को पाठ्यक्रम की इकाई के प्रत्येक पद के क्रमानुसार याद करने में सहायता करती है। अब ये क्या होता है पाठ्य योजना? शिक्षक को पाठ्यक्रम की इकाई जो होती है उसके प्रत्येक पद को क्रमानुसार याद करने में सहायता होती है। यानी Lessonplan बना, बना लेने पे शिक्षक को ये सहायता मिलती है कि वो बच्चे को जो पढ़ा रहा है वो उस योजना के अनुसार पढ़ाए। इससे क्या होता है, इससे शिक्षक को सुविधा मिलती है कि बच्चा उतना, शिक्षक जो है उतना ही पढ़ाता है जितना बच्चे के लिए ज़रूरी होती है, जितना बच्चे को समझ आए, जो जिस तरीके से बच्चे को समझ में आए। पाठ्य योजना शिक्षक को इस बात की मूर्त दिशा देती है कि वह दिनचर्या में क्या करना चाहता है या चाहती है। अब पाठ्य योजना Lessonplan जो होता है ये शिक्षक को इस बात का एक मूर्त दिशा दे देता है कि वह जो है दिनचर्या में क्या करना चाहता है। यानी Lessonplan बनाने पे एक आइडिया शिक्षक को मिल जाता है कि हाँ उसे अब क्या पढ़ाना है, किस तरीके से पढ़ाना है, कैसे क्वेश्चन बच्चे से पढ़ाने के बाद पूछना है, फीडबैक क्या वहाँ से आना चाहिए, ये सब चीज़ का एक मूर्त दिशा उसे मिल जाता है। क्लियर है? तो आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thank you.